नमस्कार, मैं हूं नम्रता पाराशर, आप देख रहे हैं BVM news. चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर। खबरों में सबसे पहले बात करेंगे निकिता हत्याकांड की। निकिता हत्याकांड के बाद से ही लगातार दोषियों को सख्त से सख्त सजा दिलाने की मांग को लेकर तमाम राजनीतिक संगठन मैदान में थे, तो वहीं पुलिस ने भी इस पूरे मामले की गंभीरता को देखते हुए कोई कसर नहीं छोड़ी। पुलिस ने 11 दिनों के अंदर ही 600 पेज की चार्जशीट दाखिल की। चार्जशीट में 60 गवाह हैं। वहीं पुलिस ने सभी डिजिटल सबूत भी कोर्ट में पेश किए हैं। निकिता को न्याय दिलाने के लिए जहां तमाम सामाजिक संगठन एकजुट दिखाई दिए, तो वहीं पुलिस ने भी तत्परता दिखाते हुए पूरे मामले में सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर 11 दिनों में ही 600 पेज की चार्जशीट कोर्ट में दाखिल की। साथ ही साथ पुलिस ने तमाम डिजिटल सबूत भी कोर्ट में पेश किए हैं। 8 लोगों को गवाह बनाया है। पुलिस चाहती है कि निकिता के हत्यारों को जल्द से जल्द सजा मिले, क्योंकि कहीं ना कहीं निकिता हत्याकांड के बाद से ही लगातार जिस तरीके से शहर की सड़कों पर विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहे हैं, इसे शांत करना पुलिस के लिए एक बड़ी चुनौती बना हुआ है, जिसको लेकर इस पूरे केस की गंभीरता को देखते हुए पुलिस ने इतने कम समय में चार्जशीट पेश की है और आरोपियों को सख्त से सख्त सजा दिलवाने की कोर्ट से अपील की है।
सर, निकिता मर्डर केस में क्या अपडेट है अभी?
निकिता मर्डर केस में फरीदाबाद पुलिस ने आज रिकॉर्ड 11 दिनों के अंदर चार्जशीट फाइल कर दी है। चार्जशीट 600 पेजों की है और उसमें करीब 60 विटनेसेस रखे हैं। फरीदाबाद पुलिस ने ये इन्वेस्टिगेशन पूरे साइंटिफिक ग्राउंड्स पर की है, जिसमें मटेरियल, फोरेंसिक और डिजिटल एविडेंसेस को इकट्ठा किया गया है। इसके अलावा हमारे पास काफ़ी विटनेसेस भी हैं और लड़की का डाइंग डिक्लेरेशन भी है, जो इसको लड़के को सज़ा करवाने में हमारे काम आएगा।
ये हत्या के बाद लगातार लोगों के मन में कहीं इस बात को लेकर डर था कि चूंकि दूसरी पार्टी जो है ये काफ़ी मजबूत परिवार से, पॉलिटिकल बैकग्राउंड से संपर्क रखती है, तो ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं पुलिस की तरफ से कोई कमी ना रह जाए, तो किस तरह से आपने
इसमें हमने ऐसा कोई हमारे पे पॉलिटिकल प्रेशर नहीं है और हमने इसको जो चार्जशीट को भी कई लीगल एक्सपर्ट से चेक करवाया है ताकि इसमें कोई कमी पेशी ना रहे और फरीदाबाद पुलिस इन मुलजिमों को जल्द से जल्द सज़ा करवाए।
तो इसके अलावा कुछ और बताना चाहेंगे इसमें कि किस तरह की स्थिति चल रही है?
चलिए बढ़ते अगली खबर की ओर। फरीदाबाद के युवाओं को 10% नौकरी देने के बिल पर पूर्व विधायक टेकचंद शर्मा ने मोर्चा खोल दिया है। पृथला से पूर्व विधायक एवं वरिष्ठ बीजेपी नेता पंडित टेकचंद शर्मा का कहना है कि दुष्यंत चौटाला ने जो कुठाराघात फरीदाबाद के युवाओं के भविष्य के साथ किया है, उसका समय आने पर जवाब दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि विधानसभा में बैठे फरीदाबाद और गुरुग्राम के विधायक भी इस बात को गंभीरता से लें। इससे युवाओं के भविष्य पर भी तलवार लटक गई है। पंडित टेकचंद शर्मा अपने कार्यालय पर पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि जमीन हमारी विषैला है, पानी हम पी रहे हैं और प्रदूषण हम बर्दाश्त कर रहे हैं। बीमारियां हमारे साथ हो रही हैं और नौकरियां दूसरे जिलों को दी जा रही है।
इस बिल का पूरा विरोध किया जाएगा और इसको लेकर एक जागरूकता अभियान भी पूरे फरीदाबाद में चलाया जाएगा। रात दिन पढ़ाई में व्यस्त रहने वाले युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और अब इस पढ़ाई का क्या फायदा रह जाएगा जब यहाँ पर कंपनियों में भी पूरी तरह से युवाओं को प्रतिबंधित कर दिया गया है। सरकारी नौकरियां पहले से ही बहुत कम हैं और प्राइवेट नौकरियों पर भी प्रतिबंध लगाना कहाँ का इंसाफ है।
व्रत किया और अब चांद दे के हमने व्रत को पूरा करा। तो ना सोशल डिस्टेंस रखते हुए, अपनी दूरी बनाए रखते हुए सारे काम किए।
और ये करवा चौथ का व्रत इसलिए रखा जाता है कि ये अपने सुहाग के लिए रखा जाता है, जिसकी कि लंबी उम्र हो। ये महिला इसलिए रखती हैं कि उसमें करवा चौथ का व्रत इसलिए रखते हैं कि इसकी अपने पतियों की लंबी उम्र करने के लिए। इसमें ना कुछ खाते हैं ना कुछ पीते हैं। रात को चंद्रमा को अर्घ दे के ही भोजन खाया जाता है और जल दे के उससे अपने पति का आशीर्वाद लेते हैं। और ये करवा चौथ का व्रत इसलिए रखा जाता है और जल दे के उससे आशीर्वाद लेते हैं।
चलिए खबरों में बात करेंगे पलवल की। पलवल में मिट्टी के दीपक बनाकर दीपावली उत्सव में उजाले का रंग भरने वाले कुम्हार कारीगरों की आर्थिक स्थिति पहले से ही तंग हाल है। गौण खनिज की परिवहन दर बढ़ने से दीपक की लागत बढ़ गई है। इससे कुम्हारों की चिंताएं और भी बढ़ गई है। बीते वर्ष तक प्रति ट्रैक्टर मिट्टी कीमत करीब 2000 रुपये थी, जो कि अब बढ़कर 3 से 4 हजार रुपये हो गई है। कोरोना काल में पहले से आर्थिक संकट की मार झेल रहे कारीगरों के लिए गौण खनिज की कीमत में इजाफा दोहरी मार साबित हो रहा है। दीपावली पर्व की निकटता को देखते हुए कुम्हार कारीगरों ने दीपक बनाना शुरू कर दिया है, लेकिन उनके उत्साह पर मिट्टी की महंगाई ने उनकी आशाओं पर पानी फेर दिया है। कुम्हारों की कारीगरी मिट्टी पर निर्भर है। मिट्टी की कीमत पर अब महंगाई की मार झेलनी पड़ रही है, जिसके चलते उनके दीपक भी बहुत कम ग्राहक ही खरीद रहे हैं। पहले त्योहारी सीजन में मिट्टी से बने उत्पादों से अच्छे पैसे कमा लेते थे, जिस कारण उनका त्योहार भी ठीक तरीके से मन जाता था, लेकिन अब की बार उन्हें लगता है कि उनका त्योहार फीका रहने वाला है।
क्या नाम है भैया आपका?
देवेंद्र नाम है।
देवेंद्र। हाँ, कहाँ रहते हो आप?
यहीं पे रहते हैं, पलवल पैंट मोहल्ला।
पेट मोहल्ले में।
हाँ जी।
अच्छा, कुम्हार का काम करते हो आप?
हाँ जी।
कितना समय हो गया आपको कुम्हार का काम करते हुए?
हमारे दादा परदादा यही काम करते आ रहे हैं।
अच्छा, दादा परदादा काम करते हुए।
हाँ जी।
तो अब ऐसे में काफ़ी महंगाई का समय चल रहा है, तो ये जो आप मिट्टी के दिए और जो सामान मिट्टी से संबंधित के बनाते हो, तो पहले कितने रुपए में मिट्टी आती थी और अब क्या रेट में आपको मिट्टी मिल रही है?
हाँ जी। हाँ जी। पहले 2-2.5 हज़ार रुपये की आ गई, वो अब 4,500-5,000 की आ रही है।
तो महंगी मिट्टी मिल रही है।
मिट्टी महंगी मिल रही है।
क्या क्या बनाते हो आप मिट्टी से?
दीवला हुए, कुलिया हुई, करवे, हड़ली, गुल्लक, मटका, सब आइटम बनाना पहले।
तो फिर आप ये जो आइटम बना रहे हो ये महंगे भी बेचते होगे?
महंगे बिके हैं पर कोई पैसा देने में राजी ना, पैसा ही ना, पहली बात तो खाई पे चक्कर ही हो।
अच्छा, फिर आप अपनी लागत कैसे निकाल रहे हो?
अब लागत तो बाबू जी निकाल रही है कि यू ना तो यूं, यू ना तो यूं, या हिसाब से काहे में 10 2-1 रुपया कम मिल जाए, काहे में बढ़ती है, हिसाब से निकालनी पड़े।
तो पहले आपकी त्योहारों के सीजन में अच्छी कमाई हो जाती थी या अब की बार?
हाँ, पहले बढ़िया कमाई हो गई।
अब कोई
अब तो बाबू जी त्योहार से ही ना लगे कोई।
त्योहार से नहीं लगता। अच्छा, आप जो।
चलिए बढ़ते अगली खबर की ओर। भवानी खेड़ा के वार्ड नंबर 11-12 के मुख्य गली का निर्माण कार्य पिछले करीब 2.5 साल से अधूरा पड़ा है, जिस कारण दुकानदारों और शहरवासियों को अनेकों परेशानियों का सामना करना पड़ता है। गली में निर्माण को लेकर प्रशासन द्वारा 2.5 साल पहले पत्थर तो डाल दिए गए, लेकिन इनकी सुध लेना अब वो भूल गए हैं, जिसका खामियाजा शहरवासियों और राहगीरों को भुगतना पड़ रहा है। इसके अलावा गली में जगह जगह पर कूड़े के भी ढेर लगे हैं, जो कि अनेकों बीमारियों का भी सरेआम न्योता दे रहे हैं। समस्या को लेकर दुकानदारों और राहगीरों का कहना है कि इस मार्ग से वाहन की तेज रफ्तार से उनकी दुकानों में भी नुकसान का डर बना रहता है। पहले भी कई बार इस मार्ग के निर्माण की राह शहरवासियों द्वारा मांग की गई, लेकिन अभी तक इसका निर्माण कार्य नहीं किया गया है।
दिवाली का त्योहार आ रहा है और उसका सीजन चल रहा है। हमने इस कोविड को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले तो सभी व्यापार मंडल की मीटिंग की है और एसडीएम मैडम की अध्यक्षता में, और उसमें ये निष्कर्ष निकाला है, ये डिसीजन लिया गया है कि कोई भी सबसे ज़्यादा दुकानदारों के टेस्ट होने चाहिए सभी दुकानदारों के, और जिससे कि किसी आम पब्लिक को ये फैलाए नहीं। त्यौहार में बहुत ज़्यादा आशंका होती है भीड़ भड़क्का होने की, और ये कोविड बहुत ज़्यादा फैलने के चांस हो सकते हैं। इन सब चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए अपराजिता मैडम ने एसडीएम।
करते अगली खबर की ओर। कृषि संबंधी तीनों अध्यादेश में संशोधन सहित विभिन्न मांगों को लेकर कर्मचारी संगठनों ने ट्रेड यूनियनों के आह्वान पर एकजुट होते हुए और रोष जताया है।
शहर में रोष प्रदर्शन करते हुए कर्मचारी लघु सचिवालय पहुंचे। कर्मचारियों ने मुख्य सचिव के नाम ज्ञापन सौंपा और अल्टीमेटम भी दिया है कि अगर अध्यादेशों में संशोधन नहीं किया और मांगे पूरी नहीं की गई तो 26 नवंबर को राष्ट्रव्यापी हड़ताल की जाएगी। किसानों के चक्का जाम का समर्थन किया जाएगा और सर्व कर्मचारी संघ के जिला अध्यक्ष राजकुमार घिकाड़ा की अगुवाई में किसान सभा, आशा वर्कर, रोडवेज, शिक्षा, जन स्वास्थ्य, बिजली व सिंचाई सहित कई विभाग के कर्मचारी व सामाजिक संगठनों के सदस्य एकजुट हुए और शहर में रोष प्रदर्शन करते हुए सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। किसान संगठनों की अगुवाई में किसानों ने कृषि संबंधित अध्यादेशों के विरोध में रोष प्रदर्शन करते हुए बड़रा में जुई रोड को जाम कर दिया। इस दौरान भाकियू के आह्वान पर किसानों ने सरकार के खिलाफ रोष प्रदर्शन किया। साथ ही अल्टीमेटम भी दिया है कि अगर सरकार ने अध्यादेशों को वापस नहीं लिया तो फिर संशोधन नहीं किया तो आम जनता के साथ सड़क पर उतरकर चक्का जाम करेंगे। भारतीय किसान यूनियन, किसान सभा, संयुक्त किसान मजदूर मोर्चा व संयुक्त संघर्ष समिति के पदाधिकारियों की अगुवाई में किसान एसडीएम कार्यालय के समक्ष धरने पर बैठे और जाम को लेकर रणनीति बनाई।
और आगे भी यही कार्यक्रम चलता रहेगा जब तक एमएस ये काले कानून वापस नहीं लेगी सरकार, जब तक किसान रोड पर रहेगा और पीछे नहीं हटेगा।
क्या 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 मांगों के लिए आज ये रोड
आज ये 3 अध्यादेश कानून लाए हैं सरकार, उसके खिलाफ में सब
तो कितना सफल मानते हैं आप इस धरने को?
सफल मानते हैं।
आगे की क्या कार्रवाई रहेगी आपके द्वारा?
आगे की जो ऊपर का जो हाईकमान का आदेश होगा उसके हिसाब से हम अपनी कार्रवाई करते रहेंगे।
क्या लगता है कि सरकार मानेगी? क्योंकि बहुत ही
सरकार को मना के रखेंगे, आखिरी तक घुटने टिकवाएंगे हम सरकार के। ये हमारा जब तक एक एक कतरा खून का।
चलिए बढ़ते अगली खबर की ओर। गन्नौर बार एसोसिएशन का चुनाव शांतिपूर्ण तरीके से हुआ है और चुनाव में करीब करीब 141 मतदाता प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला करने पहुंचे। प्रधान पद को लेकर 3 उम्मीदवार मैदान में हैं और सुरक्षा के मद्देनजर रखते हुए मतदान केंद्र के बाहर पुलिस बल भी तैनात नजर आया। रिटर्निंग ऑफिसर रोहताश पहल ने बताया कि चुनाव में कोरोना गाइडलाइंस को फॉलो किया गया है।
चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। हरियाणा शिक्षा बोर्ड की ओपन की परीक्षाओं में दूसरों की जगह पेपर दे रहे दो मुन्ना को बोर्ड फ्लाइंग ने पकड़ लिया है। युवक फर्जी आईडी के साथ किसी दूसरे की जगह एग्जाम दे रहे थे। 10वीं क्लास की इंग्लिश के ओपन और जेबीटी की दूसरे साल के एग्जाम दिए जा रहे थे, जिसमें कई बच्चे एग्जाम दे रहे थे। दोनों युवकों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई है। यही नहीं, फर्जी आईडी पर साइन करने वालों पर भी बोर्ड कार्यवाही करने के मूड में है। आज हरियाणा शिक्षा बोर्ड की 10वीं क्लास ओपन का इंग्लिश और जेबीटी दूसरे वर्ष का एग्जाम हो रहा था, जिसको देखते हुए हरियाणा शिक्षा बोर्ड के चेयरमैन जगबीर सिंह ने कई स्कूलों पर रेड की। गौरतलब है कि परीक्षाओं में पैसे लेकर दूसरों की जगह एग्जाम देने का ये कोई नया मामला सामने नहीं आया, बल्कि इससे पहले भी कई बच्चे दूसरों की जगह एग्जाम देते हुए पकड़े गए हैं। वहीं दूसरी ओर शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष जगबीर सिंह का कहना है कि पूरे हरियाणा में 115 उड़न दस्ते बनाए गए हैं, जो सभी स्कूलों में जाकर छापेमारी कर रहे हैं।
आज किस चीज़ का पेपर था और क्या कितने मुन्ना भाई पकड़े गए?
आज हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की ओपन की अंग्रेजी की परीक्षा है और जेबीटी द्वितीय वर्ष की सब्जेक्ट नंबर 203 D 203 की परीक्षा है। आज रोहतक के परीक्षा केंद्रों का निरीक्षण किया। Bhiwani road government senior secondary school में दो विद्यार्थी जो अपने किसी भाई का परीक्षा दे रहे थे, ऐसे दो मुन्ना भाई पकड़े गए। उन दोनों की एफआईआर दर्ज करा दी है, पुलिस के हवाले कर दी है।
क्या लगता है सर, क्योंकि अभी भी इतनी सख्ती के बावजूद भी इस तरह के मुन्ना भाई निकल के सामने आ रहे हैं?
कोई भी जैसे कोविड महामारी है, ऐसी नकल भी एक बड़ी महामारी है। उसको विजय करने के लिए बोर्ड ने दिन रात पूरी मेहनत की है और पिछले 4 साल से बोर्ड के कर्मचारी अधिकारी मेरे साथ लगे हुए हैं और उसका नतीजा ये है कि आज ये परीक्षाएं आप देख रहे हैं कि शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न हो रही हैं।
कितनी कितनी टीमें यहाँ पर गठित की गई?
कुल पूरे हरियाणा भर में 115 फ्लाइंग स्क्वाड दस्ते बनाए गए हैं जो अलग अलग परीक्षा केंद्रों का निरीक्षण करते हैं।
मेरे साथ खबरों में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए BVM news के साथ। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।